नमस्कार, Market Times TV में आपका स्वागत है। आज mandsaur Mandi का मैं आपको हाल बता दूं कि चूंकि रविवार की छुट्टी के बाद mandsaur Mandi के अंदर में अच्छी खासी आवक देखने को मिली और रविवार से ही वहां पर जो सप्लाई थी वो भी ठीक ठाक थी, लेकिन इसके साथ साथ में mandsaur Mandi के अंदर में लहसुन की कीमतों के अंदर एक अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है। और कुछ कारोबारियों से हमारे संवाददाताओं ने बातचीत की, उनका यह कहना है कि mandsaur Mandi के अंदर में जो लहसुन की आज बोली हुई है वो ऊंची हुई है और आने वाले दिनों के अंदर भी कीमतों के अंदर एक बार इजाफा देखने को मिल सकता है। हालांकि भाव 16,000 17,000 रुपए प्रति क्विंटल जो देसी लहसुन है उसके देखने को मिले, लेकिन जो कारोबारी हैं उनका यह मानना है कि भावों के अंदर में 2000 रुपए प्रति क्विंटल की तेजी आ सकती है।
mandsaur Mandi जो है लहसुन की सबसे बड़ी Mandi मानी जाती है और आज का क्या भाव रहा है, हमारे साथ में व्यापारी हैं। आज mandsaur जो Mandi है क्या भाव रहा लहसुन का थोड़ा सा?
आज का नीचे में मूंगी बिका है 6,000 से 8,000 9,000 और मीडियम बिका है 9,000 से 12-13 हज़ार और लड्डू बिका है 13,000 से 15,000 और 15,000 से 20,000 रुपये बढ़िया माल बिका एक नंबर।
ऊटी
ऊटी बिक रहा है नीचे में 9,000, ऊपर में 19-20 हज़ार,
थोड़े दिन पहले जो भाव अच्छे थे और इस बार थोड़े
उसमें 4,000 का करेक्शन है आज।
आज करेक्शन है।
आवक कम है और बाहर डिमांड अच्छी है।
अच्छा,
इसके साथ साथ में जो इस समय पर मंडियों के अंदर हम जो क्रैश एक देखा था, बाजारों के अंदर हमने 50% तक की गिरावट देखी थी। हमने पिछले सप्ताह देखा बाजार 10,000 रुपए से 15,000 रुपए, यहां तक कि हालांकि नीचे के अंदर अगर मैं बात करूं तो कुछ मंडियों के अंदर 5,000 रुपए प्रति क्विंटल भी क्वालिटी के हिसाब से लहसुन बिका और ऊपर में जो अच्छी क्वालिटी के लहसुन थे वो 15,000 रुपए प्रति क्विंटल तक बिके थे। आज चूंकि 17,000 रुपए प्रति क्विंटल तक ऊपर में भाव गया है, यानी कि उसमें एक रिकवरी देखने को मिली है और अभी ये रिकवरी कितनी और आएगी, चलिए मैं आपको सीधे लेकर के चलता हूं mandsaur Mandi के अंदर में। ये जो आप इस समय पर देख रहे हैं ये पूरी mandsaur Mandi, आज की Mandi, सोमवार की Mandi, हफ्ते के पहले कारोबारी दिन की Mandi, आज 19 फरवरी की ये Mandi है।
और इस मंडी के आप दृश्य देखिए, लहसुन पटा पड़ा है हर जगह, चारों तरफ अगर आप निगाहें देखेंगे तो लहसुन ही लहसुन है। लेकिन इसके साथ साथ में कीमतें भी अच्छी मिली हैं। हमारे संवाददाता दीपक शर्मा ने जब कारोबारियों से और इसके साथ साथ में जो किसान mandsaur मंडी में पहुंचे अपना लहसुन लेकर के, उनसे बातचीत की, तो आइए उस बातचीत को सुनते हैं और देखते हैं, जानते हैं कि उनका क्या कहना है।
रविवार की छुट्टी के बाद आज mandsaur की कृषि उपज मंडी सोमवार को खुली है और आप देख सकते हैं कि ये तमाम जो है यहाँ लहसुन के ढेर पड़े हुए हैं। व्यापारी जो है लहसुन की बोली लगाएंगे और किसान जो है वो लहसुन लेकर आए हैं। रविवार को ही जो है किसान लहसुन लेकर आ गए थे। दादा कहाँ से आए हैं आप लोग?
लिम्बो जकला से।
निम्बोदिया कला से। क्या लेके आए हैं?
लहसुन
क्या भाव बिकी आपकी?
नहीं बिकी हाल।
अच्छा, सुबह क्या भाव कुछ पता चला आपको?
15, 16, 17 तक बिकी है।
अच्छा, 15-17 तक बिकी है। बेस्ट क्वालिटी की जो लहसुन है वो क्या भाव बिक रही है आपको?
ये देसी लहसुन भी की 16,000 16,500।
अच्छा,
हाँ।
कुछ दिन पहले जो है भाव थोड़े अच्छे थे, अभी थोड़े डाउन भाव हुए हैं।
थोड़ा डाउन हो गया, फिर अच्छे हो गए।
तो पहले क्या भाव थे दादा?
पहला 25,000 से 30,000 तक भाव थे, उसके उतर के 10-12 हज़ार उतर गए थे। फिर आज 2-3 हज़ार रुपये फिर आ गए।
अभी बड़े हैं वापस।
हाँ, आज सुबह से 3,000 4,000 फिर बढ़ गया है जो।
अच्छा, तो क्या लगता है कि भाव ठीक लग रहा है आपको?
हाँ, अभी तो ठीक लग रहा है, आज तो ठीक लग रहा है, फिर आगे की क्या संभावना।
हाँ हाँ। आप क्या लेके आए?
अब ये लहसुन लेके आए भाई।
लहसुन लेके आए, अभी बिकना बाकी है।
हाँ, अभी बिकना बाकी है।
तो जो किसान है उनका कहना है कि अभी जो है आज और कल 2 दिन के जो दरमियान है इसमें भाव में थोड़ा सा उछाल आया है। तो पहले जो भाव आ रहा था वो करीब 30,000 प्रति क्विंटल तक जो ऊंचे में है वो लहसुन का भाव आ रहा था, लेकिन अभी थोड़ा कम है। फिर भी किसान संतुष्ट है कि 16-17 हज़ार तक जो उनको भाव लहसुन के मिल रहे हैं।
हाँ, लहसुन भी और 2000 रुपये कुछ भी कल और ऊपर जाएगा, तेज जाएगा, तेज जाएगा कल, जाएगा कल।
और लहसुन का कल ऊपर। अच्छा, तो व्यापारी जिनका कहना है कि आज जो है करीब 4000 रुपये का लहसुन में उछाल आया है। प्याज के जो एक्सपोर्ट खोला है गवर्नमेंट ने, उससे भी प्याज में डिफरेंस आया है। खास बात अगर लहसुन की करें तो लहसुन में आज 4000 का, और व्यापारी कहना है कि अगले 1-2 दिन में कम से कम 2000 रुपये का उछाल और आ सकता है।
रिपोर्ट पसंद आई हो तो निश्चित तौर के ऊपर हम यही आपसे निवेदन करेंगे कि आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और आपको लहसुन से जुड़ी और दूसरी फसलों से जुड़ी ताजा जानकारी Market Times TV के ऊपर मुहैया हो और आपको तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन पहुंचे, नोटिफिकेशन पहुंचे, तो दिख रहे बेल बटन को भी आप दबाना ना भूलें।